आदेश आदेश, जय महाकाल। सभी मित्रों को हमारे चैनल Ayurveda gyan and Tantra mantra में आप सभी मित्रों को स्वागत करता हूँ। आज बहुत दिनों बाद समय मिला तो बहुत से ऐसे मित्र हैं जिन्होंने मुझे पर्सनली कॉल भी किया और बहुत से ऐसे बातें कहीं, जैसे कि कोई ऐसा मंत्र दे जो कि हमारे चारों तरफ इर्द गिर्द कोई ऐसी जागृति चले जिससे कि कितने भी करनी कौटाल या किसी भी क्षेत्र में जाए तो किसी भी तरह का कोई तरह का तकलीफ़ ना आए या कोई भी तांत्रिक हमारा कुछ भी ना बिगाड़ पाए, या जिसके घर में ऐसी चीज़ें लगा दिया जाए जो जागृति लगी रहे तो उसके घर में किसी भी तरह का प्रवेश ना हो किसी भी तांत्रिक का या किसी भी तरह के करनी कौटाल का। <clears throat> तो आज एक बहुत ही दुर्लभ और बहुत ही गुप्त जो कि अवघड़ महामंत्र है, ये अवघड़ विद्या में आता है। अघोरी इलम अलग होता है, अवघड़ मंत्र अलग होता है। तो ये एक जागृति है जिसमें कि महाकाली की खप्पर जो है जागृत हो जाती है। और ये जो है जो भी इसका साधना करता है ये 108 बार में ही सिद्ध हो जाती है यह मंत्र। और यह बहुत ही सरल तरीके से, इसमें ज़्यादा कुछ करने की आवश्यकता नहीं, सिर्फ अमावस्या होना चाहिए। और एक खप्पड़, मिट्टी के खप्पड़ खरीदने हैं जो कि आपको कुम्हार के यहाँ मिल जाएगी आराम से। उस खप्पड़ में सरसों तेल के रुई को, कपास की रुई जो है उसके रुई में दिया लगाएं और उसमें सरसों के तेल को डालते हुए इस मंत्र को जाप करने का है। 108 बार अगर तेल डालते, अगर तेल नहीं भी है तो उसमें अगर कोपले जो गोईठे होते, जो गाय के उपले होते, उसको भी आप जला करके उसके ऊपर अगर देवदार की लकड़ी के द्वारा भी हवन कर लेते 108 बार तो यह खप्पर जागृत हो जाती है। अब मान लीजिए यह जागृत होने के बाद आप कहीं भी जाते हो, मात्र 3 बार इस मंत्र को फूंक कर अपने सीने पे अगर फूंक मारते हो तो आपके चारों ओर इर्द गिर्द जो है वो खप्पर चलने लगता है। वो आपको अदृश्य रूप में आपको ऐसा लगेगा कि कोई इर्द गिर्द में खड़ा है या चल रहा है ऐसे अगल बगल में, तो ये जागृति हो जाता है। किसी भी तरह का कोई भी कष्ट, कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी आपके पास नहीं भटकती है। यह हमारा गुरुमुखी मंत्र है और प्रमाणित मंत्र है जो आप सबों के बीच में प्रस्तुत कर रहा हूँ। दूसरा यह प्रयोग है, अगर ये जो जिसमें आपने हवन किया है वो राख जब कंप्लीट हो जाए मंत्र, तो इस राख को रख लेना है किसी प्लास्टिक में और वो जो खप्पड़ है अपने चौखट में टांग देने का है।
और जो राख बची है उसको मंत्रित करके चारों घर के कोने में डाल देने के हैं। तो उस घर का रिंगण हो जाता है, वो चारों तरफ खप्पर की चौकी लग जाती है। किसी भी तरह का तांत्रिक हो, चाहे किसी भी तरह का कोई भी छीट कर गया हो या राख उठा कर गया हो, किसी भी तरह का तांत्रिक आपका बाल भी बांका नहीं कर सकता। ये ऐसा होता है औघड़ी इलम। ये बहुत ही पावरफुल मंत्र जो आप सबों के बीच जन कल्याण हेतु मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ। और एक बात बताना चाहता हूँ, बहुत लोग साधना करते हैं, बोलते हैं मुझे कुछ अनुभव नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ। तो याद रखिए, एक पत्ती पक्की बात बता रहा हूँ, जो भी मंत्र होते हैं वो कमर भर पानी में खड़े होकर ग्रहण काल में सही तरीके से सिद्ध होता है, या तो किसी सिद्ध मंदिर में। ये आपके सामने यह मंत्र मैं दिया हूँ। मंत्र कुछ इस प्रकार है। सतगुरु के पंगलपान बगासुर पचूरा तीनों मुखना जूरा काल दिए चक्कर चार छुरा छुआ के मार जगलो जगा के मार डैनी के पूत मरे काली के खप्पर धा धारे काली छोड़ छोड़ काली मैं तो आदिवासी मैं तो कुंवारी छू। ये इलम है, इसको मैं बोलकर भी बता दिया हूँ। आप इसको अच्छी तरह से कंठस्थ करें और इसको शुद्ध सिद्ध काल में इसको जागृत कर ले और इसका उपयोग करें। जय महाकाल, आदेश आदेश।